Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है 80, 90, 100 और 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन, यानी 80 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन, 90 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन, 100 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन और 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। ऐसा नहीं है कि केवल 80 ही दिया जाए, केवल 90 ही दिया जाए, केवल 100 ही दिया जाए, केवल 110। इस वीडियो में ये सारे डिक्टेशन दिए गए हैं, तो प्लीज़ एक बार चेक करें, फिर उसके बाद सोच समझ के कमेंट करें। तो चलिए हम देख लेते हैं सबसे पहले दैनिक जागरण के कठिन वर्ड्स और outlines को, उसके बाद हिंदुस्तान के कठिन वर्ड्स और outlines को। यानी इसमें आपको मिलता है दैनिक जागरण और हिंदुस्तान दो प्रकार के संपादकीय के डिक्टेशन। तो इंडेक्स आपको बता दिया जाएगा। अभी अगर आप पहले से जुड़े हैं तो आपको पता होगा कि 80 में हिंदुस्तान, 90 में जागरण और 100 में हिंदुस्तान और 110 में जागरण, ऐसा किया गया है ताकि आप लोगों को अलग अलग के अलग अलग प्रकार के डिक्टेशन अलग अलग स्पीड में मिल सके। और रही बात कोर्ट की वैकेंसी आई है उसके लिए, तो उसके लिए आप लोग बहुत कमेंट कर रहे हैं कि वीडियो अपलोड करें या फिर हम कुछ outlines बताएं या फिर कुछ बताएं, तो वो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हाई कोर्ट के एग्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए हमने एक सीरीज़ चलाई है जिसमें आपको मिलेगा सभी प्रकार के डिक्टेशन, यानी कि संसदीय, संपादकीय और विषय विशेष और स्लोअर डिक्टेशन जो कि 70 और 80 का होता है, और कोर्ट के डिक्टेशन तो दिए ही जाते हैं उसमें। एंड इसके अलावा एक और हम ऐड करने जा रहे हैं जिसका नाम है राजस्थान पत्रिका। तो अगर आप इन सभी डिक्टेशन के प्रयास करते हैं, वो भी प्रतिदिन अलग-अलग स्पीड में, तो आपको कहीं भी या किसी भी कोचिंग या संस्थान या कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी यूट्यूब चैनल देखने की ज़रूरत भी नहीं है अगर आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं तो। अब आप कहेंगे कि आप इससे जुड़ेंगे कैसे, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पे एक व्हाट्सएप की लिंक दी गई है, वहाँ पे जाकर हमें मैसेज कर सकते हैं कि आपको हैप्पी स्टेनोग्राफी से जुड़ना है या फिर Steno से जुड़ना है। आप ऐसा मैसेज कर सकते हैं, हाय या हेलो का मैसेज करेंगे तो आपका रिप्लाई देर में जाएगा, तो आपको बस ये कहना है कि हैप्पी स्टेनोग्राफी से जुड़ना है, क्योंकि हम इतने सारे डिक्टेशन वो भी डेली यूट्यूब पे नहीं अपलोड कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा डाटा खर्च होता है। हम आपको जो भी आप ज्वाइन करेंगे तो इसके साथ ही आपको मिलेगा M P three, P D F and outlines, यानी सबकी पी डी एफ तो मिलेगी ही, इसके साथ ही एम पी थ्री भी मिलेगा, इसके साथ ही outlines भी मिलेगा, यानी जी एम एस से पहले ही उसे अपलोड कर दिया जाता है। तो आप उसे ज़रूर ज्वाइन करें अगर आप stenographer बनना चाहते हैं राजस्थान में तो। अदरवाइज़ अगर आप यूट्यूब पर ही डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये आप लिख सकते हैं, ये कभी भी बंद नहीं किया जाएगा। ये उन लोगों के लिए है जो स्पेशली तैयारी करना चाहते हैं या फिर हमारे द्वारा ऑनलाइन कोर्सेज़ के द्वारा जुड़ना चाहते हैं। तो चलिए बात तो बहुत हो गई, अब बातें करते हैं outlines की।
नागरिकता संशोधन कानून, ये बहुत बार मैंने बताया होगा आपको, तो आप एक बार फिर से देख लीजिए क्योंकि ये टॉपिक बना हुआ बहुत टाइम से ये टॉपिक है, तो ये कितनी बार मैंने बना दिया होगा, फिर छोड़ दिया, फिर बना दिया, क्योंकि क्या होता है ना कि कुछ लोग नए जुड़ते हैं तो उन्हें पता नहीं होता है, तो हमने फिर से बना दिया। तो नागरिकता के लिए नागरिक का शब्द चिन्ह, उसमें ता जोड़ा और संशोधन का शब्द चिन्ह क से कट करेंगे तो वो कानून होता है। जाहिर किए की, तो जाहिर ज और ह फिर र नीचे की तरफ वाला और किया का शब्द चिन्ह और की के लिए डैश लगा दिया। किया ना पढ़ लें हम लोग, इसलिए हमने यहाँ पे मात्रा लगा दी है। अधिसूचित, तो अधिसूचित के लिए अ और ध, श का आंकड़ा, फिर च, फिर त का आंकड़ा लगा दिया। अगर आप चाहें तो त पूरा लिख सकते हैं लास्ट में, लेकिन थोड़ा सा शॉर्ट करेंगे तो वो ज़्यादा सुटेबल रहेगा आपके लिए भी। मनमानी व्याख्या दो तरीके से हमने बनाया है, तो आपको जो सुटेबल लगे आप वो देख सकते हैं। मन मानी व्याख्या, ख और य का आंकड़ा, या फिर म न व ब, ब को हम व भी लिख सकते हैं, ख फिर य का आंकड़ा। विरोध कर रहे हैं तो विरोध का शब्द चिन्ह और उसी में हम क में र का आंकड़ा लगाते हुए आ, बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे जुड़ जाएगा। और एक ही मात्रा अच्छे से डिफ्रेंशिएट हो सके इसलिए हमने एक ही मात्रा लगा दी है सेकंड प्लेस पर। नागरिक, भारतीय नागरिक से, तो भारत का शब्द चिन्ह और नागरिक इसमें जोड़ा और से के लिए मैंने बताया था, से के लिए छोटा सा स का सर्कल बनाते हैं, मे के लिए छोटा सा म बनाते हैं और है के लिए छोटा सा है बनाते हैं। नेक्स्ट है राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर। ये दोनों आउटलाइन तो आप रट लीजिए क्योंकि अगर ये एग्ज़ाम में आए, क्योंकि ये टॉपिक बना हुआ है और पता नहीं कब तक बना रहेगा, तो आप इसे देख लीजिए एक बार, बार बार आता है। तो ना राष्ट्रीय लिखा हमने और नागरिकता के लिए नौ में र का आंकड़ा, फिर त, और रजिस्टर के लिए र से भी कट कर सकते हैं या फिर र और ज से कट कर सकते हैं, ज यानी कि श का सर्किल। स्पष्टीकरण के बाद स्पष्ट का शब्द चिन्ह मैंने बताया था, श और ट ही लिखते हैं, ना कि हम इष्ट का चाप फिर प फिर इष्ट का चाप, वो केवल साठ या सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन वालों के लिए होता है। तो करण के लिए करण कारण का शब्द चिन्ह और के बाद का जो रूल बताया था हमने Steno Helpline स्पीडी रूल्स, अगर आप स्पीडी रूल्स देखना चाहते हैं तो Steno Helpline यूट्यूब चैनल पर जाइए, जो कि हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल है, या फिर आप डायरेक्ट सर्च करिए यूट्यूब पर Steno Helpline, वहाँ पे हमारे चैनल आपको दिखाई देगा। वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाइए, स्टेनो स्पीडी रूल्स करके वीडियो होगी, उस सारे वीडियो में, उस सारे प्लेलिस्ट में ये सारे वीडियो अपलोड किए गए हैं जो कि रूल्स बताए गए हैं, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है अभियान के तहत, तो अभियान हमने लिखा और के तहत का रूल अप्लाई कर दिया। के तहत का रूल वही होता है जो मैंने Steno Helpline पर बताया था। नेक्स्ट है औचित्य नहीं रह गया है, तो औचित्य अ के लिए डैश लगाया, फिर च फिर त का आंकड़ा, नहीं र को बड़ा करेंगे यानी कि रह, और र अगर हम लिखते हैं ना केवल सटा करके तो र ख पढ़ा जाता है और र ह भी उसे पढ़ा जाता है अकॉर्डिंग टू सेंटेंस। तो रह गया है, गया है के लिए व का आंकड़ा, फिर है। जग जाहिर ही है, तो जग जाहिर के लिए ज ग फिर ज फिर ह का आंकड़ा फिर र, और ही के लिए एक ह का सर्कल बनाया और है की का आंकड़ा लगा दिया। अल्पसंख्यक बहुसंख्यक, ये आउटलाइन बहुत बार आता है तो आप इसे देख लें, अच्छे से बना सकते हैं, क्योंकि इसकी आउटलाइन अगर इधर उधर करेंगे तो वो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा और आपको पढ़ने में नहीं आएगा, तो आप इसे ध्यान से देखें। अ के लिए डैश लगाया, ल, फिर प, संख्या के लिए संख्या जैसे लिखते हैं, और संख्यक है तो डैश लगा करके क लगा दिया। सेम इसी तरह हमने बहुसंख्यक को भी किया है। तो ये तो रहे दैनिक जागरण के। अब देख लेते हैं दूसरा संपादकीय जो कि है हिंदुस्तान टाइम्स का। तो हिंदुस्तान टाइम्स के कठिन वर्ड्स और outlines को देख लेते हैं। वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। आंध्र प्रदेश, तो नौ को बड़ा करेंगे तो आंध्र, फिर प्रदेश इसमें जोड़ देंगे। अगर यही हम 110 में लिखते हैं तो प्रदेश पूरा नहीं लिखते, प्र और श ही केवल लिखते हैं। राजधानी खो दी है तो राजधानी के लिए र, ज के लिए श का सर्किल, फिर ध, फिर न का आंकड़ा, और खो दी है ख, दिन दी दिया का शब्द चिन्ह, और थ के लिए तो था ही लिखते हैं। मात्रा लगा दिया है ताकि आप थी या था में या थे में कंफ्यूजन ना हो आपको। चंद्रबाबू नायडू, वैसे तो नाम अगर हम लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं कि एक को पूरा लिखते हैं, दूसरे को पहले शब्द, पहले अक्षर से कट कर देते हैं। लेकिन ये नाम ऐसा है कि अगर आप ऐसे लिखेंगे तो आपको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है। चंद्र, च को बड़ा करेंगे, फिर ब से कट करेंगे तो चंद्र बाबू तो ऐसे ही हो गया, दो इसमें डिवाइड हो गए। फिर नौ से कट करेंगे तो तीन बार हमें पेंसिल उठानी पड़ेगी और हमारी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी। तो इसलिए हमने ऐसे किया, च को बड़ा करके चंद्र, उसी में ब लिख दिया और नौ से कट कर दिया, तो ये हो गया चंद्रबाबू नायडू। अमरावती परियोजना के लिए, तो अमरावती के लिए म में र का आंकड़ा, फिर त, ये हो गया अमरावती परियोजना लिख दिया हमने। परियोजना दो प्रकार से लिखते हैं, मैंने बहुत पहले ही बताया था आपको। योजना के लिए य, फिर श का सर्किल, फिर न, या फिर य ज फिर नौ का आंकड़ा लगा सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। और के लिए का जो रूल बताया था हमने Steno Helpline पर, वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। आर्थिक मदद, तो आर्थिक के लिए र और क, र और क से कट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने कट नहीं किया है ताकि हमें पेंसिल ना उठाने पड़े। मदद का शब्द चिन्ह लिख देंगे तो ये हो जाएगा आर्थिक मदद। जगमोहन रेड्डी, तो जगमोहन हमने लिखा, र से कट कर दिया, जैसा मैंने बताया था नाम वाले को आप वैसे किसी भी प्रकार से लिख सकते हैं अगर किसी का नाम आता है तो। अगर आप रूल अप्लाई नहीं भी करते हैं तो भी आपकी गलतियां नहीं मानी जाती है या फिर कोई ध्यान नहीं देता है, तो आप नाम में कोई कंफ्यूज मत रहिए कि आपने ऐसे लिखा आपने वैसे लिखा, तो कोई घबराने की बात नहीं है। आभार मंडल, तो आभार के लिए अ के लिए डैश लगाया, भ में र का आंकड़ा। मंडल के लिए, वैसे मंडल का जो रूल होता है म से कट करते हैं, लेकिन अगर हम आभार मंडल तो हमने कभी सुना नहीं है, अगर हम ऐसे लिखेंगे तो हम समझ नहीं पाएंगे, तो हमने यहाँ पे मंडल पूरा लिख दिया है। विशाखापत्तनम और कुरनूल ये नाम है, तो नाम आप ऐसे लिख सकते हैं। विशाखा के लिए व, व की जगह पे हमने ब लिखा, लाइन कट किया ताकि एक ही मात्रा जुड़ जाए, श और ख, और विशाखा प और त का आंकड़ा, फिर नौ को कट किया तो म हो गया, तो विशाखापत्तनम। कुरनूल के लिए क, फिर नौ में ल का आंकड़ा, तो ये हो गया कुरनूल।
या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं क न में र का आंकड़ा, फिर ल एक और बना सकते हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है एक्स्ट्रा बनाने की या फिर एक्स्ट्रा मेहनत करने की या फिर स्पीड को डिक्रीज़ करने की। उद्योग धंधे, तो उद्योग का शब्द चिन्ह और ध से कट किया, बहुवचन की बिंदी लगा दी तो धंधो हो गया। विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण, केंद्रीकरण, ये सब मैंने बताया था Steno Helpline पर, तो यहाँ पे आया है तो देख लेते हैं। व फिर क को बड़ा करेंगे तो विकेंद्र और करण के लिए जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा विकेंद्रीकरण। क्षेत्रीय भावनाओं, तो छात्र क्षेत्र का शब्द चिन्ह और भावना बहुवचन की बिंदी लगा दिया हमने। विस्तार दे दिया है, व लाइन कट करके ताकि ई की मात्रा जुड़ जाए, उसे बड़ा करेंगे श का आंकड़ा लगा के तो विस्तार हो जाएगा। यदि दाम दे देना देता का शब्द चिन्ह होता है तो द लगाएंगे तो दे पढ़ा जाएगा, और दिन दे दिया का शब्द चिन्ह होता है तो द लिखेंगे तो दिया पढ़ा जाएगा, और है का आंकड़ा लगा देंगे इसमें। तो ये तो रही outlines. अब बढ़ते हैं हम डिक्टेशन की तरफ। Dictation number one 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 nine nine है, यानी कि एक सौ निन्यानवे। इसमें आपको मिलेगा हिंदुस्तान जागरण और हिंदुस्तान और जागरण, यानी अस्सी हिंदुस्तान नब्बे जागरण, सौ हिंदुस्तान एक सौ दस जागरण, जैसा कि मैंने पहले बताया था। तो चलिए अभी स्टार्ट करेंगे अस्सी शब्द प्रति मिनट जो कि है हिंदुस्तान टाइम्स से। वीडियो को लाइक करना डिक्टेशन लिखने से पहले बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। आंध्र प्रदेश के राजधानी प्रकरण में एक नया अध्याय जुड़ने जा रहा है। एक या दो नहीं, आंध्र प्रदेश ने अब तीन राजधानी बनाने की ओर अपने कदम बढ़ा दिए हैं। करीब छः साल पहले राज्य के विभाजन के समय इस प्रदेश ने अपनी राजधानी खो दी थी। मौजूदा राजधानी हैदराबाद प्रदेश से काटकर अलग बनाए गए राज्य तेलंगाना के हिस्से में आ गई थी और इस विभाजन ने आंध्र प्रदेश को एक नई राजधानी के निर्माण की मजबूरी दे दी थी। उस समय के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने अमरावती को एक अत्याधुनिक महानगर के रूप में नई राजधानी बनाने का बड़ा सपना देखा था। इसे उन्होंने प्रतिष्ठा का इतना बड़ा सवाल बना लिया था कि जब अमरावती परियोजना के लिए आर्थिक मदद देने के मामले में मोदी सरकार ने हाथ खड़े किए तो नायडू ने न सिर्फ एनडीए सरकार से समर्थन वापस ले लिया था, बल्कि भाजपा से भी अपने पुराने रिश्ते तोड़ लिए थे। लेकिन पिछले विधानसभा चुनाव में जब उनकी पार्टी को सत्ता नहीं मिली तो अमरावती का भविष्य भी खटाई में दिखने लगा। राज्य के नए मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी ने वहां चल रही तमाम परियोजनाओं पर विराम लगा दिया और यह लगने लगा कि अमरावती अब प्रदेश की राजधानी नहीं होगी। इससे न सिर्फ कई परियोजनाओं पर अधबिच विराम लगने का खतरा पैदा हो गया, बल्कि जिले के वे किसान भी नाराज हो उठे जिनसे उनकी जमीन के बदले अच्छी कीमत देने का वादा किया गया था। सोमवार को तीन राजधानी बनाने का जो फैसला हुआ, अमरावती भी उसमें होगी। भले ही अमरावती अभी भी राजधानी रहेगी, पर नायडू उसे जो आभार मंडल देना चाहते थे वह जगमोहन ने उससे छीन लिया है। बाकी दो राजधानियां होंगी विशाखापत्तनम और कुरनूल। क्या सचमुच आंध्र प्रदेश को तीन राजधानियों की जरूरत है? छह साल पहले के मुकाबले देखें तो आंध्र प्रदेश अब एक अपेक्षाकृत छोटा राज्य है। जब तेलंगाना भी उसका हिस्सा होता था, तब सिर्फ एक राजधानी हैदराबाद से ही उसका पूरा काम चल जाता था। एक राजधानी से चले प्रशासन ने ही उस समय के आंध्र प्रदेश को देश का एक अग्रणी राज्य बना दिया था। समृद्धि और उद्योग धंधों के मामले में भी राज्य ने काफ़ी तरक्की की थी। जब पड़ोसी कर्नाटक का बेंगलुरु आईटी तकनीक में झंडे गाड़ रहा था, तब सिकंदराबाद भी बहुत पीछे नहीं था। हालांकि राज्य के विभाजन की राजनीति में यह गति थोड़ी कम हुई, पर रुकी नहीं। क्या तीन राजधानियां इसे गति दे पाएंगी?
मुख्यमंत्री का कहना है कि वह राज्य में सत्ता का विकेंद्रीकरण चाहते हैं, इसलिए उन्होंने तीन राजधानी बनाई है। यह कहकर वह दरअसल विकेंद्रीकरण को भी एक नई परिभाषा देने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक हम मानते हैं कि विकेंद्रीकरण वह है जिसमें सत्ता राजधानी तक केंद्रित न रहे, वह नीचे जिले, कस्बे, मोहल्ले और गांव तक पहुंचे। यह लक्ष्य राजधानियों की संख्या बढ़ाकर हासिल किया जा सकता है। विकेंद्रीकरण की ऐसी अवधारणा कभी नहीं रही। क्षेत्रीय भावनाओं को देखते हुए कई प्रदेशों में दो राजधानियों के प्रयोग किए गए हैं। क्षेत्रीय भावनाओं को संतुष्ट करने के अलावा उनके अन्य फायदे कभी सामने नहीं आए। तीन राजधानियों की घोषणा करके आंध्र सरकार ने इस राजनीति को नया विस्तार दे दिया है। अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है नब्बे शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। स्टार्ट। नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने यह कहकर एक बार फिर अपनी सरकार के अडिग इरादे जाहिर किए कि कोई कितना भी विरोध कर ले, यह कानून वापस नहीं होगा। निसंदेह संसद से पारित और अधिसूचित कोई कानून इस आधार पर वापस होना भी नहीं चाहिए कि कुछ लोग उसकी मनमानी व्याख्या कर उसका विरोध कर रहे हैं। इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं कि जिस कानून का किसी भारतीय नागरिक से कोई लेना देना ही नहीं, उसे लेकर आम लोगों और खासकर मुस्लिम समुदाय को बरगलाया जा रहा है। इसके लिए उस एनआरसी यानी राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर का हवाला दिया जा रहा है, जिसके बारे में प्रधानमंत्री के साथ गृह मंत्री भी स्पष्ट कर चुके हैं कि फिलहाल वह सरकार के एजेंडे में नहीं है।
इस स्पष्टीकरण के बाद विपक्ष ने यह अभियान छेड़ दिया कि राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी एनपीआर ही एनआरसी है। विपक्ष के ऐसे ही दुष्प्रचार की काट के लिए सत्तापक्ष को सीएए के समर्थन में अभियान छेड़ना पड़ा है। इस अभियान के तहत ही लखनऊ में आयोजित एक रैली को संबोधित करते हुए अमित शाह ने इस कानून पर विपक्षी नेताओं को बहस की चुनौती दी। इसके जवाब में कपिल सिब्बल ने प्रधानमंत्री से बहस की चुनौती पेश की। वास्तव में अब इस तरह की बहस का कोई औचित्य नहीं रह गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सीएए के खिलाफ दायर याचिकाओं की सुनवाई करने जा रहा है और यह जगजाहिर ही है कि उसका ही निर्णय सर्वोपरि होगा। कम से कम अब तो सीएए के विरोध में सड़कों पर उतरने वालों को यह समझ आना ही चाहिए कि वे व्यर्थ की कसरत कर रहे हैं। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ करीब साठ याचिकाएँ दायर की गई हैं। इतनी अधिक याचिकाओं का निपटारा करने में समय लग सकता है, लेकिन बेहतर होगा कि उनका जल्द निस्तारण किया जाए ताकि भ्रम और आशंका के बादल छटें। इस मामले को संविधान पीठ के हवाले भी किया जा सकता है। जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि प्रत्येक कानून का निर्माण एक विशेष संदर्भ प्रसंग में किया जाता है। सीएए के निर्माण के पीछे भी एक विशेष पृष्ठभूमि है। यदि इस कानून के जरिए अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को राहत दी गई है तो इसके न्याय संगत आधार हैं। समझना कठिन है कि जो यह मांग कर रहे कि इस कानून में पाकिस्तान के प्रताड़ित बहुसंख्यक भी शामिल किए जाने चाहिए, वे ऐसी कोई तार्किक मांग उठाने से क्यों कतरा रहे हैं कि इस पड़ोसी देश में इराक के कुर्दिस्तान सरीखे किसी सुरक्षित ठिकाने का निर्माण किया जाना चाहिए। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। स्टार्ट। आंध्र प्रदेश के राजधानी प्रकरण में एक नया अध्याय जुड़ने जा रहा है। एक या दो नहीं, आंध्र प्रदेश ने अब तीन राजधानी बनाने की ओर अपने कदम बढ़ा दिए हैं। करीब छह साल पहले राज्य के विभाजन के समय इस प्रदेश ने अपनी राजधानी खो दी थी। मौजूदा राजधानी हैदराबाद प्रदेश से काटकर अलग बनाए गए राज्य तेलंगाना के हिस्से में आ गई थी और इस विभाजन ने आंध्र प्रदेश को एक नई राजधानी के निर्माण की मजबूरी दे दी थी। उस समय के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने अमरावती को एक अत्याधुनिक महानगर के रूप में नई राजधानी बनाने का बड़ा सपना देखा था। इसे उन्होंने प्रतिष्ठा का इतना बड़ा सवाल बना लिया था कि जब अमरावती परियोजना के लिए आर्थिक मदद देने के मामले में मोदी सरकार ने हाथ खड़े किए तो नायडू ने न सिर्फ एनडीए सरकार से समर्थन वापस ले लिया था, बल्कि भाजपा से भी अपने पुराने रिश्ते तोड़ लिए थे। लेकिन पिछले विधानसभा चुनाव में जब उनकी पार्टी को सत्ता नहीं मिली तो अमरावती का भविष्य भी खटाई में दिखने लगा। राज्य के नए मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी ने वहां चल रही तमाम परियोजनाओं पर विराम लगा दिया और यह लगने लगा कि अमरावती अब प्रदेश की राजधानी नहीं होगी।
इससे न सिर्फ कई परियोजनाओं पर अधबीच विराम लगने का खतरा पैदा हो गया, बल्कि जिले के वे किसान भी नाराज हो उठे जिनसे उनकी जमीन के बदले अच्छी कीमत देने का वादा किया गया था। सोमवार को तीन राजधानी बनाने का जो फैसला हुआ, अमरावती भी उसमें होगी। भले ही अमरावती अभी भी राजधानी रहेगी, पर नायडू उसे जो आभा मंडल देना चाहते थे, वह जगन मोहन ने उससे छीन लिया है। बाकी दो राजधानियां होंगी विशाखापत्तनम और कुरनूल। क्या सचमुच आंध्र प्रदेश को तीन राजधानियों की जरूरत है? छह साल पहले के मुकाबले देखें तो आंध्र प्रदेश अब एक अपेक्षाकृत छोटा राज्य है। जब तेलंगाना भी उसका हिस्सा होता था, तब सिर्फ एक राजधानी हैदराबाद से ही उसका पूरा काम चल जाता था। एक राजधानी से चले प्रशासन ने ही उस समय के आंध्र प्रदेश को देश का एक अग्रणी राज्य बना दिया था। समृद्धि और उद्योग धंधों के मामले में भी राज्य ने काफ़ी तरक्की की थी। जब पड़ोसी कर्नाटक का बेंगलुरु आईटी तकनीक में झंडे गाड़ रहा था, तब सिकंदराबाद भी बहुत पीछे नहीं था। हालांकि राज्य के विभाजन की राजनीति में यह गति थोड़ी कम हुई, पर रुकी नहीं। क्या तीन राजधानियां इसे गति दे पाएंगी? मुख्यमंत्री का कहना है कि वह राज्य में सत्ता का विकेंद्रीकरण चाहते हैं, इसलिए उन्होंने तीन राजधानी बनाई है। यह कहकर वह दरअसल विकेंद्रीकरण को भी एक नई परिभाषा देने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक हम मानते हैं कि विकेंद्रीकरण वह है जिसमें सत्ता राजधानी तक केंद्रित न रहे, वह नीचे जिले, कस्बे, मोहल्ले और गांव तक पहुंचे। यह लक्ष्य राजधानियों की संख्या बढ़ाकर हासिल किया जा सकता है। विकेंद्रीकरण की ऐसी अवधारणा कभी नहीं रही। क्षेत्रीय भावनाओं को देखते हुए कई प्रदेशों में तो दो राजधानियों के प्रयोग किए गए हैं। क्षेत्रीय भावनाओं को संतुष्ट करने के अलावा उनके अन्य फायदे कभी सामने नहीं आए। तीन राजधानियों की घोषणा करके आंध्र सरकार ने इस राजनीति को नया विस्तार दे दिया है।
अब लास्ट डिक्टेशन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है 110 शब्द प्रति मिनट। 110 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा कुछ ही सेकंड बाद। अगर आप 120, 140 और 160 शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी के रिपोर्टर स्कीम को जरूर ज्वाइन करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। 110 स्टार्ट होगा 4 सेकंड बाद। स्टार्ट। नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने यह कहकर एक बार फिर अपनी सरकार के अडिग इरादे जाहिर किए कि कोई कितना भी विरोध कर ले, यह कानून वापस नहीं होगा। निसंदेह संसद से पारित और अधिसूचित कोई कानून इस आधार पर वापस होना भी नहीं चाहिए कि कुछ लोग उसकी मनमानी व्याख्या कर उसका विरोध कर रहे हैं। इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं कि जिस कानून का किसी भारतीय नागरिक से कोई लेना देना ही नहीं, उसे लेकर आम लोगों और खासकर मुस्लिम समुदाय को बरगलाया जा रहा है। इसके लिए उस एनआरसी यानी राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर का हवाला दिया जा रहा है, जिसके बारे में प्रधानमंत्री के साथ गृह मंत्री भी स्पष्ट कर चुके हैं कि फिलहाल वह सरकार के एजेंडे में नहीं है। इस स्पष्टीकरण के बाद विपक्ष ने यह अभियान छेड़ दिया कि राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी एनपीआर ही एनआरसी है। विपक्ष के ऐसे ही दुष्प्रचार की काट के लिए सत्ता पक्ष को सीएए के समर्थन में अभियान छेड़ना पड़ा है। इस अभियान के तहत ही लखनऊ में आयोजित एक रैली को संबोधित करते हुए अमित शाह ने इस कानून पर विपक्षी नेताओं को बहस की चुनौती दी। इसके जवाब में कपिल सिब्बल ने प्रधानमंत्री से बहस की चुनौती पेश की। वास्तव में अब इस तरह की बहस का कोई औचित्य नहीं रह गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सीएए के खिलाफ दायर याचिकाओं की सुनवाई करने जा रहा है और यह जगजाहिर ही है कि उसका ही निर्णय सर्वोपरि होगा। कम से कम अब तो सीएए के विरोध में सड़कों पर उतरने वालों को यह समझ आना ही चाहिए कि वे व्यर्थ की कसरत कर रहे हैं। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ करीब 60 याचिकाएँ दायर की गई हैं। इतनी अधिक याचिकाओं का निपटारा करने में समय लग सकता है, लेकिन बेहतर होगा कि उनका जल्द निस्तारण किया जाए ताकि भ्रम और आशंका के बादल छटें। इस मामले को संविधान पीठ के हवाले भी किया जा सकता है। जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि प्रत्येक कानून का निर्माण एक विशेष संदर्भ प्रसंग में किया जाता है। सीएए के निर्माण के पीछे भी एक विशेष पृष्ठभूमि है। यदि इस कानून के जरिए अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को राहत दी गई है तो इसके न्याय संगत आधार हैं। समझना कठिन है कि जो यह मांग कर रहे हैं कि इस कानून में पाकिस्तान के प्रताड़ित बहुसंख्यक भी शामिल किए जाने चाहिए, वे ऐसी कोई तार्किक मांग उठाने से क्यों कतरा रहे हैं कि इस पड़ोसी देश में इराक के कुर्दिस्तान सरीखे किसी सुरक्षित ठिकाने का निर्माण किया जाना चाहिए। डिक्टेशन समाप्त हुआ। ऐसे प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आगामी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।